नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, आज जो हमारी वीडियो है वो बहुत स्पेशल होने वाली है, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स के मन में एक प्रश्न उठता है कि सर अंतिम समय में हम किस तरीके से तैयारी करें। ये कोई भी एक ऐसा स्टूडेंट नहीं है जिसके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन ना चलता हो, क्योंकि हर एक स्टूडेंट्स के दिमाग में यही रहता है कि अंतिम समय में वो क्या रणनीति हो जिससे कि हमारी जो सात आठ माह की पढ़ाई होती है, जो तैयारी होती है, जो हमने अब तक पढ़ा है, उसका क्रेडिट हमें एग्ज़ाम में मिल जाए। और toppers जो बनते हैं उनको खुद पता नहीं होता कि वो toppers कैसे हो जाते हैं, वो टॉपर कैसे बन जाते हैं। तो मैं आपको उसका एक रणनीति के ऊपर एक वीडियो लेकर आया हूँ। मैंने आपसे बात कही थी, मैंने पहले भी बताया था कि मैं उस पर एक वीडियो लेकर आऊँगा और वही मैं लेकर आया हूँ आज आपके सामने कि किस तरीके से रणनीति बनाएं। अंतिम 25 दिन रह गए हैं, इन 25 दिन में क्या करें जो कि हमारा पैट में 90 प्लस का मतलब सतासी, छियासी, अठासी, नब्बे, इक्यानवे कह दो या बयानवे कह दो, यानी कि 90 प्लस का मतलब है प्लस माइनस दो। तो क्या रणनीति होगी उसके लिए हम बात करने वाले हैं। और toppers क्या करते हैं अंतिम दिनों में और हम क्या गलती करते हैं, यानी कि जनरल स्टूडेंट्स क्या तैयार गलती करते हैं, तो मैं आपको बताने वाला हूँ इसी के ऊपर। देखिए, टॉप लेवल बात उठाते हैं क्या। अगर मैं यहाँ बात करूँ तो डीआई का जो लेवल है वो चार क्वेश्चन के रूप में बीस अंक है। कितने अंक हैं? बीस अंक है। तो देखिए, एक तो ये हो गई जान पूरी तरीके से क्वेश्चन पेपर की। दूसरे तरीके से अगर हम बात करें करंट अफेयर दस अंक, यहाँ से जीके की अगर हम बात करेंगे, जीके भी दस नंबर का है, तो यहाँ से दस अंक, ये भी आपका। अगर हम बात करें गद्य पद की तो ये भी आपको कितने का है? दस अंक का। तो देखिए, ये जो है ना, ये बहुत ही अच्छा लेवल है यहाँ तक। फिर आगे अगर हम बात करें तो एक टाइप हो रहा था जिसमें कि हम मैथ्स, मैथ्स प्लस रीजनिंग हम इतना लिख देते हैं शॉर्ट में, तो ये आपका हो जाएगा। और इसमें भी कितना कितना, पाँच प्लस पाँच, ये दस। तो अंतिम दिनों पर जो है सबसे पहले कमांड जो करनी है वो इन चीज़ों पर करो। मतलब अभी आपके पास पच्चीस दिन है, यानी कि डे कितने हैं आपके डेज, पच्चीस डेज आपके पास बचे हैं। इनमें आपको क्या करना, कैटेगराइज। अब मैं आपको बताता हूँ क्या, लगभग आप अपने पाँच दिन इस पर दे दो, पाँच दिन इस पर, यानी कि डीआई और जीके पर, इन्हीं पाँच दिन में।
इन पाँच दिन पर जो है आपको क्या देना है, डीआई और जीके को देना है, जिन बच्चों ने एक आध दो बार पढ़ रखा है। और जिन बच्चों ने अभी डीआई पढ़ा नहीं है, और डीआई में क्या क्या आता है, जैसे पाई ग्राफ, दंड आरेख, वैन आरेख, ये सब चीज़ें आती हैं इसमें, है नहीं, लगभग लगभग, ठीक है। तो पाई ग्राफ, दंड आरेख, सारणी, सांख्यिकी, सांख्यायन, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं आपकी, और आपको पूरी तरीके से इन पर कवर करना है। तो पहले इस जीके वाले पार्ट पर, और ये क्योंकि ये जीके का जो है ये भी लिमिटेड है और डीआई जो है ये भी लिमिटेड है, इसमें कोई भी कोर्स बढ़ा चढ़ा के नहीं आने वाला, कोई भी कोर्स बढ़ा चढ़ा कर नहीं आने वाला है। तो पाँच दिन ही हो गए, बचे कितने, बीस दिन, ठीक है। फिर बाद के पाँच दिनों में आप किस पर कमांड करेंगे, इन पाँच दिनों पर, यानी कि हिंदी पर, गद्य पद पर, और पाँच नंबर का हिंदी जो होती है वो वैसा आती है ग्रामर, तो ये आप इस पर पाँच दिन, पूरे पाँच दिन शिद्दत के साथ, ईमानदारी के साथ, और उन्हीं पाँच दिन में एक काउंट करो। तो तुम कह रहे हो सर किस तरीके से पाँच पाँच हो रहे हैं, तो ये भी पाँच दिन, पाँच दिन कैसे हैं अब समझिए, पाँच दिन किस तरीके से, मैं आपको बताता हूँ। इन पाँच दिनों में यदि आपने डीआई तीन घंटे पढ़ा, कितने घंटे पढ़ा, तीन आवर, तीन आवर अगर यहाँ तक पढ़ा है तो अगले तीन घंटे जो है आपको ये पढ़ना, या दो या ढाई घंटे, दो पॉइंट पाँच घंटे, ठीक है, वो यहाँ से पढ़ लीजिए। तो आपको जो है ना इन पाँच दिनों में ये बहुत अच्छा हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि नंबर आपको लाने हैं अच्छे, तो आपको ये करना है। रही बात आपको मैथ रीजनिंग में, तो जितने भी अभी तक पेपर हुए हैं, जिसमें कि 2021 में दो पेपर हुए थे, सुबह की मीटिंग और शाम की मीटिंग, 2022 में चार पेपर हुए दो दिन में, तो आपके पास पैट के छः पेपर आ चुके हैं, जिससे आप ये जज कर सकते हो छः पेपर में कि आपका गद्यांश पूछने का क्या रणनीति है उसकी, और मैथ रीजनिंग का क्या क्वेश्चन है। जैसे भिन्न एक चैप्टर है, इसको निकाल दो, औसत एक चैप्टर है, इसको निकाल दीजिए, ठीक है, आपका, और आपका दशमलव या लेसा मैसा आपके हो गए, यानी ऐसे देखिए जिनमें कैलकुलेशन ज़्यादा है, समझ गए नहीं, जो आपके सिलेबस में है वो तो देखनी देखने, संख्या पद्धति भी देखनी है, ठीक है। तो आप कोशिश करो कि ये जो छः पेपर हैं, पहले तो इन्हीं छः पेपर का जो मैथ्स है वो निकालो, इन छः पेपर का जो है पहले वो मैथ्स उनको निकालो, और उसके बाद आपको उन्हीं से रिलेटेड इर्द गिर्द वाले ही क्वेश्चन, आस पास के क्वेश्चन वो करो, फिर आपका जो है ना बहुत अच्छा स्कोर होने वाला। अब अभी आपके दस दिन हो चुके हैं, पंद्रह दिन बचे हैं, उन पंद्रह दिन में बाकी जो पंद्रह दिन बचे हैं, बाकी जो पंद्रह दिन बचे हैं, इनमें क्या करना, full course revision, full course जो है आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। क्या करना है भैया, फुल कोर्स रिवीजन करना है, और दो से तीन घंटे डेली, दो से तीन घंटे डेली जो है आपको क्या देना है, करंट को देना है बच्चा, ठीक है। और करंट के लिए एक मैगजीन उठा लो कोई सी भी, क्योंकि देखिए टीचर्स रोज़ करंट पढ़ाते हैं, रोज़ करंट पढ़ाते हैं। तुमने देखा होगा सुबह में आप यूट्यूब की दुनिया में आ जाइए, हर एक टीचर करंट पढ़ाने खड़ा है। आप आप ही बताइए मुझे एक बात बताइए, अगर आप रोज़ के दस क्वेश्चन भी पढ़ते हो तो एक महीने के तीन सौ क्वेश्चन हो गए, और आप जब छः महीने का पढ़ोगे, छः महीने का पढ़ोगे तो तीन सौ क्वेश्चन और इंटू सिक्स, अट्ठारह सौ क्वेश्चन हो गए। अब आप मुझे खुद बता दो कि आपके अंदर इतनी मेमोरी है, अट्ठारह क्वेश्चन अगर आप करंट अफेयर करंट अफेयर स्टोर करोगे तो जीके जीएस कहाँ गया, जीके और जीएस कहाँ गया, क्या कर पाओगे? नहीं ना। एक बात बताइए, एक टीचर को जो है दस क्वेश्चन बनाने के लिए क्या वो दस के दस आते हैं? कभी नहीं आते एग्जाम में। आपको क्या काम करना है, आपको केवल इतना करना है, एक मैगजीन में बहुत सारे टीचर लगे होते हैं। मान लीजिए अगर कोई दृष्टि की मैगजीन बनाता, मतलब दृष्टि के तो आएंगे नहीं, मैं बता रहा हूँ कि एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर दृष्टि की कोई मैगजीन बना रहा है और बाजीराव आई ए एस की कोई मतलब मैगजीन बना रहा है, ठीक है, या ऐसा मान लीजिए ज्ञान सागर कोई बना रहा है, या इंडिया टुडे बना रहा है, या फिर ऐसा मान के चलिए प्रतियोगिता दर्पण बना रहा है, तो वो किसी एक आदमी ने तो बनाया नहीं होगा, उसमें भी बहुत सारे लोग काम कर रहे होंगे और वो भी सारे नोट्स, सारे मोस्ट होंगे वो भी, तो वो तो खुद एक नोट्स हैं। तो करंट अफेयर का नोट्स कैसा? करंट अफेयर का कभी नोट्स नहीं। एक मैगजीन लो, उसको चार पांच बार पढ़ो, ठीक है, और उसी में से की पॉइंट निकाल लो और आपका वही हो गया नोट्स। और ये होती है टाइम की बर्बादी। हम टाइम गलत तरीके से यूज करते हैं तो वो हमारा टाइम बर्बाद होता है। हम जो चीज़ दो घंटे में हमें करनी होती है उसे हम आठ घंटे में पूरा करते हैं। इसका रीज़न ये है कि हमें सही रणनीति नहीं पता होती, हमें सही रणनीति नहीं पता होती। करंट अफेयर का नोट्स मतलब क्या है, मैथ का नोट्स बनाने का मतलब क्या है, रीजनिंग का नोट्स बनाने का मतलब क्या है। हर दिन अलग अलग क्वेश्चन है, हर मैथ में अलग अलग क्वेश्चन है, तो इसलिए उसके जो तर्क है उसे समझो, उसका जो तर्क है ना उसे समझिए। तो ये करंट अफेयर लास्ट के दस दिन में, पंद्रह दिन में जो है आपको दो से तीन घंटे पढ़ना है, और जो बाकी आपके जो चार घंटे बचेंगे, चार घंटे बचेंगे उसमें क्या करना, फुल कोर्स रिवीजन करना है। इतना ही नहीं है, इतना ही नहीं है, अंतिम समय में सारे जितने भी यूट्यूबर होते हैं, सारे जितने भी टीचर होते हैं, वो आपको प्रैक्टिस सेट लगाने के लिए बोलते हैं। गलत रणनीति है, नहीं लगानी चाहिए। जितना भी होगा कोर्स रिवीजन करो, क्योंकि अंतिम समय में टेस्ट लगाने से आदमी का मनोबल डाउन हो जाता है। अगर उसमें स्कोर थोड़ा डाउन हुआ तो आपका जो जो मेहनत होती है आप उसको एग्जाम से जज करने लगते हो, एग्जाम से टेस्ट पेपर को मैच कर लेते हो, जबकि टेस्ट कभी भी आपको फेल और पास करने का अभी निर्णय नहीं देता। टेस्ट केवल आपकी स्पीड को, आपके ऑप्शंस को जज करने को केवल ये बताता है। अगर आप टेस्ट में तीस नंबर लाते हो तो ये निश्चित नहीं है कि आप पेपर में भी तीस लाओगे।
समझिए, टेस्ट कभी भी आपके फेल या पास होने को कभी निर्धारित नहीं करता। इसलिए टेस्ट पर एग्जाम के अंतिम समय में कम करो मेहनत। अंतिम समय जो हो 10-15 दिन जो बचे हैं उनमें आपको जितना भी हो कोर्स को रिवीजन ज़्यादा करो, रिवाइज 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 रिवाइज। एक चीज़ को मान लीजिए कोई नोट्स है उसको चार चार पाँच पाँच बार पढ़ो। जैसे पीसीएस का एग्जाम देने जाते हैं फिर तो उसका जब कोर्स होता है तो 7-8 बार उसके जो नोट्स होते हैं, गुटके होते हैं, उनको रिवाइज करके जाते हैं। वो चाहे वो टेस्ट पेपर के बनाए हुए हों, वो किसी भी चीज़ के बनाए हुए हों आपके, यानी कि आपके पहले जो टेस्ट पेपर निकालते थे आप हर हफ्ते में एक दो बार दो तीन टेस्ट निकालते थे, हर दिन भी निकालते थे, उसमें जो क्वेश्चंस ना होते थे उनकी की पॉइंट बना के रखते थे आप, बुलेट पॉइंट बोलते हैं हमारी भाषा में उसको, तो उन बुलेट पॉइंट का रिवीजन करो, समझ गए नहीं। और जो तुम्हारे याद नहीं है उसको ज़्यादा गौर से देखो, जो याद है उसे बार बार रिवीजन करो। बच्चे ज़्यादातर क्या करते हैं, अगर उन्हें लाभ हानि पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आता ना तो लाभ हानि को 50 बार पढ़ेंगे। अरे जो तैयार है उसे तैयार करने से क्या फ़ायदा, जो चीज़ तैयार नहीं है उसको करिए तैयार, निश्चित आपको सफलता मिल जाएगी। समझ गए? तो मेरी अकॉर्डिंग, मेरे अकॉर्डिंग जो कहा था आपको ये करना है, आपको गद्य पद पर ध्यान देना, पहले उन गद्य पद पर ध्यान देना है जैसे, और गद्य पद में एक चीज़ सबसे ज़्यादा देखना, आपको गद्यांश का शीर्षक आपको ये निकालना जरूर आना चाहिए, आपको शीर्षक निकालना जरूर आना चाहिए। और मैं आपको बता दूं, करंट अफेयर कहाँ से आता है, एग्जाम में जो करंट अफेयर आता है वो कहाँ से आता है। सपोज करो कि इस टाइम जो चल रहा है वो जी ट्वेंटी अभी समाप्त, जी ट्वेंटी का माहौल चल रहा था, जी ट्वेंटी का क्या चल रहा था माहौल। फिर हमारे देश में महिला सशक्तिकरण के ऊपर ध्यान, स्वास्थ्य के ऊपर ध्यान, साइंस एंड टेक के ऊपर ध्यान और रक्षा के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है। तो इसमें जो भी पहला हुआ हो, इसमें जो भी पहले हुआ हो, जो भारत में पहला हुआ हो, जो दुनिया का भारत में पहला हुआ हो, समझ गए नहीं, उन पर ज़्यादा गौर करो, ठीक है। तो ये कुछ बात होती हैं जिससे आपको अच्छे नंबर ला सकते हो। और रही बात ये, एक और मैं बात बताता हूँ आपको लास्ट टाइम पर, उस बात को बताकर बिल्कुल जो है अपना वाणी को विराम देता हूँ, क्या करना है समझिए। सपोज करो कि च-, दो दिन पेपर है, किस किस दिन पेपर है, एक तो आपको 28 अक्टूबर को पेपर है और एक 29 अक्टूबर को पेपर है। इसको भी दो पेपर होंगे, यहाँ भी दो पेपर होंगे। आपका मान लीजिए आपका मॉर्निंग शिफ्ट में है, आपका क्या है मॉर्निंग शिफ्ट में, और आप किसी का मॉर्निंग शिफ्ट में और आपका क्या है इवनिंग शिफ्ट में है, आपका क्या हो गया इवनिंग शिफ्ट में। तो क्या करते हैं इवनिंग वाले बच्चे जो हैं मॉर्निंग वाला पेपर देख कर पहले मॉर्निंग वाले को तैयार करते हैं, वो नहीं करना है। मॉर्निंग वाला क्या वो दोबारा से रिपीट होगा? नहीं होगा ना। ऐसा मान के चलिएगा आपका मॉर्निंग में आपके याद का नहीं आया, जैसे मेरा पेपर शाम को है मान लो, और मेरा शाम को है, मैंने सुबह का पेपर देख लिया और मेरा नहीं आया वो, तो बड़ी अच्छी बात है, जो तुम्हारे याद नहीं था वो पहले ही आ गया पेपर में, जो तुम्हारे याद नहीं था वो पहले ही आ गया पेपर में। अब जो पेपर बनेगा वो वो बनेगा जो तुम्हारे याद था।
तो मनोबल वहाँ गिराना नहीं है, मनोबल वहाँ उठाना है अपना, अपने आप को पॉजिटिव रखना है। ठीक है भाई दोस्तों, तो यही थोड़ा ध्यान देना है। इस बात पर भी थोड़ा गौर करो, बच्चे थोड़ा सा उल्टा करते हैं इस काम में, इसमें ज़्यादा रणनीति अपनी अपनी निभाते हैं। ऐसा कर लीजिए, निश्चित ही जो है आपको अच्छे नंबर होंगे और 90 प्लस जो है नंबर ऐसे ही आते हैं, क्योंकि रिवीजन आपका बहुत मस्त होता है। ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे नोट्स, नोट्सों का रिवीजन करना, नया कुछ नहीं पढ़ना है, जितना आपने पढ़ा उसको ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करो, ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करो। ठीक है, टीचर्स और मेंटोर आपके लाइफ में बहुत ज़रूरी है। जो भी टीचर्स हैं उनको उनसे रिवीजन करो, क्योंकि अपने आप पढ़ने से और उनके द्वारा रिवीजन करने से ना बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। क्योंकि जब हम बातें सुनते हैं ना तो सुन के बातें याद हो जाती हैं, अपने आप पढ़ के याद नहीं होती। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आपको सेशन में बहुत मज़ा आया होगा। तो मिलते हैं एक ऐसी ही जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत।